हेलो एब्रीबन तो कैसे आप सभी आई होप आप सभी स्टूडेंट ठीक होंगे तो मेरा नाम है विवेक और आप देख रहे हैं कॉलेज अपडेट्स तो देखिए दिल्ली विश्विद्याले एडविशन 2020 यानि डिव एडविशन 2020 को लेके अभी स्टूडेंट की वन में सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम यही कि सर रिजल्ट आ चुका है और रिजल्ट में कई ऐसे कैंडिडेट है जिनको सो में से सो नंबर मिले है अब जब भी आपका स्यूटी का रिजल्ट आया अब सबसे बड़ी चीज एडविशन कैसे होगा पूरा प्रॉसियर क्या होगा दिल्ली बिस्विध्याले के अंदर वो में आपको बताऊंगा और फर्स्ट मेरिट की जो लिष्ट है वो कब तक आएगी जिसे फर्स कटॉप भी आप कह सकते हो कब तक आएगी कि उसी के बे रिष्टेशन कराना है जिसकी जो लाज देट है वो तीन अक्टूबर है यानि सी एस एस का जो पोर्टल है अगर आपका रिजल्ट आ गया है तो अभी जाईए दिल्ली बिस्विध्याले की साइट पर मापना रिष्टेशन कराईए पंजी करण करवाईए जब आपका पं सब्जेक्ट में आपके सबसे हाई स्कोर किया है उस सब्जेक्ट को प्राथमिक्ता दी जाएगी मालीजी आप बी ए में जा रहे हो और बी ए में आपने पॉलिटिकल साइन चुना है इस ती चुना है और उनके जो नंबर सोंगे उनको प्राथमिक्ता दी जाएगी ठीक है अब उनी नमबरों के आदाब है, मनलब कि आपका सीट एजल्ड के नमबर, एक आपका परसेटाइल नमबर, दोन नमबर आपको सो कर रहे होंगे, तो उन दोनों के बेस पर ही आपकी मैरिट लिस्ट बनाई जाएगी, मनलब कि कुल मिलाके इसमें स्टूडेंट खुद डाले में सीट अलोड की जाएगी, ठीक है, अब सबसे बड़ा सवाल, ये मैरिट लिस्ट कब तक आएगी, कैलकुलेशन कैसे किया जाएगा, तो जो भी पूरा कैलकुलेशन रहेगा, वो सीउटी के नमबरों के आधार पर ही रहेगा, इसमें आपके 12 लिए नमबर की कोई बैलू नहीं है, मतलब आप ये सोचे रहों कि मैंने टॉप किया है, मैं फर्स्ट आयो तो मुझे पहले मिलेगा नहीं, सीउटी के नमबर जो ही स्कोर साब आपने किये हुए सब्जेक्ट पे उननी को प्राथ्मिक्ता देखे एक लिस्ट तयार की जाएगी, इसे नॉर्मल ये जारी की जाएगी, जैसी मैरिड लिस्ट जारी होगी जार उसके बाद आपका जो एड़ीशन है फर्स मायरिृट के लिए किया जाएगा, ठीक है फिलाल आपको रजिस्टेश्न कराना है, रजिस्टेशन करा लो उसके बाद का प्रोसीजर है, तब सब्छी बड़ी बि आपको अपडेट देगा चल को सब्सक्राइब कर लो और टेलिगराम भी जॉइन कर लो लिंक में डिस्क्रिप्शन वाक्न वाक्स में आपको दे चुका हूं थैंक यू सो मच